दोस्तों चंदा मामा दूर के अब तक ये लाइने आपने लोरी में और कविताओं में ही सुनी होगी लेकिन आपको जानकर हेरानी होगी कि ये बात बिल्कुल सचे चंद्रमा धिरे धिरे हमसे दूर जा रहा है ना साय की ओर से दी गई जानकरी के मुटाविक चंद्रमा हड स से धर्ती पर बहुत कुछ बदल जाएगा हाला कि चांद को हमसे दूर जाने में 60 करोड साल लगे हैं लेकिन एसा होने पर धर्ती पर सब बदल जाएगा प्राकति का आपदागी संबाउना बढ़ जाएगी नैं तो हमारी धर्ती वेसी रे जाएगी जैसी आज चांद धर्ती पर भी चांद का असर पड़ता है और धर्ती के जुकाओ पर भी चांद असर डालता है ऐसे में चांद के दूर जाने के कारण धीरे धीरे निस्तितियों पर असर पड़ेगा धर्ती से चांद की दूरी बढ़ने के कारण रातें जादा अंदेरी होने लगेगी धर्ती से द पर रात और दिन के समय में अंतर आ जाएगा उन जीवों पर भी असर पड़ेगा तो रात को जागते हैं इतना ही नहीं मोसम बदल जाएगा और किसी को कुछ पता नहीं चलेगा कि कब कौन सा मोसम बदलेगा खगोल विदों की माने तो जब चंद्रमा बना तो उस वक्त धरती पर एक दिन केवल पाच घंटे का होता था चंद्रमा के आने के बाद ये 24 घंटे का होने लगा वेग्यानिकों की माने तो साड़े चार अरब साल पहले धरती से एक गरे टकलाने के कारण चंद्रमा की उत्पत्ती हुई प्रत्वी के गुरुत्वा करशन बल के कारण चांद को हलका बल लगता है इसी बल के कारण चंद्रमा के कक्षा की गती बढ़ जाती है और अगर वेग्यानिकों की माने तो इसी गती के कारण चंद्रमा हम से धीरे धीरे दूर हो रहा है तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी जरूर मिली होगी अगर आपको इस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना थेंक्यू